जय हिंद, नमस्कार साथियों, मैं आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने एकमात्र भरोसेमंद यूट्यूब चैनल Sainik Samachar India में। साथियों, अभी हाल ही में हमने एक ईसीएचएस के ऊपर वीडियो अपलोड किया था। उसमें हमने ये बताया था कि क्या ईसीएचएस को बंद करके पुरानी व्यवस्था को चालू कर देना चाहिए। तो साथियों, उस वीडियो पर जो कमेंट आए हैं वो आश्चर्यजनक है। उस वीडियो के कमेंट पढ़ के हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ईसीएचएस को चलाने के फेवर में पाँच परसेंट पूर्व सैनिक है और 95 परसेंट एक्स सर्विसमैन ईसीएचएस को बंद करके सीजीएचएस में मर्ज या सीजीएचएस के इक्विवेलेंट कोई व्यवस्था शुरू करने के पक्ष में है। या फिर साथियों, इसी ईसीएचएस को कार्ड को ऑल इंडिया वैलिड करके सीजीएचएस में कन्वर्ट कर दिया जाए। ज़्यादातर परेशानी ओल्ड एज पेंशनर्स और वेटरन्स को आ रही है। उनको ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक से रेफरल नहीं दिया जाता है, वहाँ का जो स्टाफ है वो रूड मैनर में बात करता है। और तो और साथियों, यदि उस वीडियो के आप कमेंट पढ़ेंगे तो आपको किस लेवल तक की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है हमारे पूर्व सैनिकों को, उसके बारे में पता चलेगा। ईसीएचएस पूर्व सैनिकों द्वारा पूर्व सैनिकों के लिए पूर्व सैनिकों के कंट्रीब्यूशन से चलने वाली एक स्ववित्त पोषित संस्था है और अप्रोक्सीमेटली हर साल चार हजार करोड़ रुपए का जो बजट का प्रावधान है वो केंद्र सरकार द्वारा पूर्व सैनिकों की हेल्थ सिस्टम को बेटर रखने के लिए दिया जाता है। लेकिन साथियों, जो ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक का जो स्टाफ है, मैं नहीं, नहीं ये कहना चाहता कि हंड्रेड परसेंट जो स्टाफ है वो ठीक नहीं है, लेकिन ट्वेंटी से थर्टी परसेंट स्टाफ ऐसा है जिसने ईसीएचएस को अपना मान लिया है। यानी वो वहाँ पे काम कर रहे हैं तो वो सोच रहे हैं कि ईसीएचएस को तो हम ही चला रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, ये उनको गलतफहमी है। अब ये आवाज़ हम मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस तक पहुंचाएंगे कि जो ईसीएचएस में जो स्टाफ है उनका काम ठीक नहीं है। लेकिन साथियों, उससे पहले हमारे पास में कई राइट्स है जिनका सहारा हम लेके इनके खिलाफ शिकायत करवा सकते हैं। चाहे जो ईसीएचएस में काम कर रहा है उन स्टाफ की जो हाजिर जवाबी के अगेंस्ट हो, या वहाँ पे मेडिसिन अवेलेबल ना हो, या आपको इल ट्रीट किया जाता हो, या आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं दिया जाता हो, और यदि आपको ट्रीटमेंट बाहर सिविल में आपने अपने पैसे से करवा भी लिया है तो पाँच लाख की जगह आपको एक लाख रुपए पकड़ा दिए जाते हों। इन सभी प्रकार की समस्याओं के जो सामना करना पड़ रहा है आपको, आप उसके लिए ग्रीवेंस कंप्लेंट दर्ज करवा सकते हैं। अब मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा कंप्लेंट मैकेनिज्म समझाऊंगा कि आपको कंप्लेंट कहाँ पे करनी है, आपको कितने दिन वेट करना है, उस वेट या इंतजार के समय आपको प्रॉपर सूटेबल आपकी जो ग्रीवेंस है उसका रिजोल्यूशन, यानी आपकी ग्रीवेंस को हल नहीं किया जाता है तो आगे आपका स्टेप क्या रहेगा। साथियों, वीडियो को अंत तक जरूर देख लें, क्योंकि समस्याएं इतने प्रकार की है कि उनका सामना तो करना पड़ रहा है लेकिन उनके खिलाफ कोई आवाज़ नहीं उठाता।
तो जितने शांत रहोगे उतना दबाया जाएगा आपको, लेकिन जब मुंह खोलोगे, आगे किसी को अपनी समस्या के बारे में बताओगे तो आपको सॉल्यूशन मिलना निश्चित है। साथियों, वीडियो लंबा हो सकता है लेकिन आपके काम का है, समय निकाल के इसको जरूर देख लीजिएगा अंत तक, क्योंकि मैं आपके लिए यदि लंबा वीडियो बना के आपको मैं आगाह करना चाहता हूं, आपको इसके बारे में बताना चाहता हूं कि आपको यदि समस्या आ रही है, कहां पे आपने कंप्लेंट करना है, रिपोर्ट करना है, कितने दिन तक इंतजार करना है, उसके बाद आगे आपने कहां पे कंप्लेंट करना है। तो साथियों, आपका भी फर्ज बनता है कि वीडियो को अंत तक देखने का। आइए साथियों, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि हमारे को जो समस्याएं आती है वो किस टाइप की आ सकती है। तो सबसे पहले जो आती है वो अगेंस्ट द फंक्शनरीज, यानी जो उधर काम कर रहे हैं उनके खिलाफ। तो सबसे पहले जो हम ग्रीवेंस हमें सामना करना पड़ता है वो है O I C E C H S polyclinic. कहीं कहीं पे ऐसे सीनियर सिटीजन द्वारा बोला जाता है कि व्यवहार अच्छा नहीं है, जैसा सेना में एक्टिव सर्विस के दौरान ट्रीट किया जाता है वैसे ही ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक में O I C E C H S द्वारा ट्रीट किया जाता है। यदि इस प्रकार की समस्या हो या O I C E C H S cell station headquarter, O I C E C H S में आपका यदि कोई काम नहीं हो रहा, हो रहा, आपको कोई समस्या आ रही है, तो आपका जो नेक्स्ट स्टेप रहता है O I C E C H S cell station headquarter में, वहाँ पे भी आपको किसी भी प्रकार की समस्या का सामना करना पड़ सकता है। इसके बाद जो स्टाफ है ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक का, उनके अगेंस्ट भी आपको कोई शिकायत दर्ज करनी पड़ सकती है यदि आपको प्रॉपर वहाँ से रिप्लाई या उनका बातचीत का तरीका ठीक नहीं है तो। नेक्स्ट आता है साथियों, जो ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक में डॉक्टर एम्प्लॉय किए जाते हैं उनके अगेंस्ट। नेक्स्ट आ जाता है कि referring to a particular hospital. एक ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक के अंडर कई सारे जो हॉस्पिटल इम्पेनल हॉस्पिटल है वो इम्पेनल रहते हैं, लेकिन यदि एक ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक पर्टिकुलर हॉस्पिटल में ही रेफर कर रही है और आपको नाम दिया जाता है कि आप उसी प्राइवेट हॉस्पिटल में जाइए, तो इसका मतलब कुछ न कुछ साठगांठ है, इसके अगेंस्ट भी आप कंप्लेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट है साथियों, denial of treatment by ECHS polyclinics. आपका ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक आपका कोई भी ट्रीटमेंट है जो, जो पॉलीक्लिनिक में अवेलेबल है उसको मना नहीं कर सकता, यदि मना करता है तो भी आप शिकायत दर्ज कर सकते हैं। नेक्स्ट है साथियों, ill treatment by ECHS polyclinics. यदि आपको प्रॉपर इलाज नहीं दिया जाता है तो ये तो इतनी सारी कंप्लेंट है जो कि आप ईसीएचएस के वहाँ पे जो फंक्शनरीज है उनके अगेंस्ट कंप्लेंट कर सकते हो। इसके बाद दूसरा पॉइंट आ जाता है साथियों की जो मेडिसिन्स और जो क्लेम्स है उसके बारे में, यानी एक तो मेडिसिन आपको ईसीएचएस से प्रोवाइड की जाती है और दूसरा है कि आपने प्राइवेट हॉस्पिटल में अपने खर्चे से कोई इलाज करवाया है और उसका जो क्लेम आप रिम्बर्समेंट के लिए सबमिट करते हो, तो इन दोनों चीज़ों में जो आपको समस्याएं आती है तो उनमें किस किस टाइप की आपको समस्याएं आ सकती है जिनके अगेंस्ट जाके आप शिकायत दर्ज कर सकते हो। सबसे पहला है कि non availability of medicine at ECHS polyclinic. ये समस्या मोस्टली 90% ईसीएचएस बेनिफिशरीज को इस समस्या का सामना करना पड़ता है। मेडिसिन तो कभी अवेलेबल होती ही नहीं है और मोस्टली जो जनवरी से लेके मार्च, हर साल का जनवरी से लेकर मार्च तक इस समय कॉन्ट्रैक्ट रिन्यूअल और नए कॉन्ट्रैक्ट ये सब कुछ चलते रहते हैं, तो इस समय मेडिसिन का कोटा पूरा खत्म हो जाता है साथियों। अगला आता है non issue of medicine for three month. कहीं कहीं पे ऐसा जो प्रावधान है कि यदि आप विदेश में जा रहे हैं या ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक से दूर जा रहे हैं तो आप तीन महीने की मेडिसिन एक साथ ले सकते हो। यदि इस प्रावधान के अगेंस्ट आपको ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक तीन महीने की मेडिसिन प्रोवाइड नहीं करता है तो आप ग्रीवेंस डाल सकते हैं। नेक्स्ट है साथियों, issue of medicine for seven to eight months for person going abroad. इसके आगे एक और प्रावधान है कि यदि कोई बेनिफिशरी विदेश में सात आठ महीने ज़्यादा रहने के लिए जा रहा है तो ये सभी को पता है कि विदेश में तो मेडिसिन ईसीएचएस की पॉलीक्लिनिक ना है और ना वहाँ पे कोई फ्री में मेडिसिन देगा, तो इस प्रावधान के अगेंस्ट भी आप कंप्लेंट डाल सकते हो यदि आपको मेडिसिन प्रोवाइड नहीं की जाती है। अब कुछ एक कैंसर हो गई, हार्ट डिजीज हो गई, जो लाइफ सेविंग मेडिसिन है इनकी कॉस्ट हज़ारों में होती है, यानी एक टेबलेट की कॉस्ट भी एक हज़ार से लेके पचास हज़ार तक होती है, इंजेक्शन की कॉस्ट पाँच हज़ार से लेके लाख रुपए तक हो सकती है। यदि आपकी जो लाइफ सेविंग मेडिसिन है वो ईसीएचएस प्रोवाइड नहीं कर रहा है तो उसके अगेंस्ट भी आप ग्रीवेंस डाल सकते हैं। नेक्स्ट आता है साथियों रीइंबर्समेंट ऑफ मेडिकल क्लेम्स। आपका अपने जेब से खर्चा करके आपने ट्रीटमेंट करवाया, उसके बाद आप जो रीइंबर्समेंट के लिए क्लेम सबमिट करते हैं, आपका क्लेम आठ महीने, दस महीने, एक साल और ज़्यादा टाइम तक पास नहीं किया जाता है, या फिर आपका खर्चा पाँच लाख रुपया हुआ और आपको क्लेम एक लाख रुपए पकड़ा दिया जाता है, तो इन सब चीज़ों के लिए आप भी ग्रीवेंस डाल सकते हो। नेक्स्ट आता है साथियों emergency treatment in empanelled hospital oblique non empanelled hospital oblique government hospital. जो इंपेनल हॉस्पिटल होता है उसमें आप इमरजेंसी में एडमिट होते हो तो 48 हाउस में आपको पेरेंट पॉलीक्लिनिक को इन्फॉर्म करना पड़ता है, तो आपका क्लेम पास हो जाता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि जब मरता क्या नहीं करता, कोई एक्सीडेंट हुआ है और आदमी की जान जाने वाली है, तो वो नज़दीक के हॉस्पिटल में उसको इवैक्यूएट किया जाता है। क्योंकि साथियों जिसका एक्सीडेंट हुआ है यदि वो ईसीएचएस का बेनिफिशरी है और वो रोड पे पड़ा है और बेहोश हो चुका है, अब कोई उसको उठाने के लिए आएगा तो उसको वो बेहोश है तो कैसे बताएगा कि भाई मुझे उसी हॉस्पिटल में लेके जाना जो मेरे ईसीएचएस के साथ में इम्पेनल्ड है, तो ये तो इम्पॉसिबल है।
जो एम्बुलेंस आएगी, जो लोग मदद के लिए आएंगे, वो नज़दीक के हॉस्पिटल में जल्द से जल्द उसको पहुंचाने के लिए कोशिश करेंगे ताकि वो जिंदा बच जाए। अब इसके बाद में जो ईसीएचएस पेरेंट पॉलीक्लिनिक में जब वो पेशेंट ठीक होके जाता है तो उसको बोला जाता है कि आप इम्पेनल हॉस्पिटल में क्यों नहीं गए, आप नॉन इम्पेनल में गए, आप इमरजेंसी सर्टिफिकेट लाइए, आप ये चीज़ लाइए, इन सब चीज़ों के पीछे घूमते घूमते वो फिर बीमार पड़ जाता है। तो ये सरासर नाइंसाफ़ी है। हॉस्पिटल पैनल हो या इम्पेनल हो, वहाँ पे जो ट्रीटमेंट दिया जाता है, यदि उसके घुटने का ऑपरेशन हो रहा है या ब्रेन का ऑपरेशन हो रहा है तो जो ट्रीटमेंट है वो एमबीबीएस क्वालिफाइड डॉक्टर ही करते हैं, और जो इंजेक्शन बना हुआ है, जो दवाइयाँ बनी हुई है, वो सारे संसार में सेम है। यानी किसी पर्टिकुलर बीमारी के लिए जो दवाई दी जाएगी वो इस हॉस्पिटल में यदि बुखार में पैरासीटामोल दी जाएगी तो दूसरे हॉस्पिटल में भी पैरासीटामोल ही दी जाएगी। तो ऐसा क्यों? यह एम्बिगुइटी नहीं होनी चाहिए। इनको दूर करके एक साफ सुथरा जो ट्रीटमेंट है, फैसिलिटी, वो हमारे पूर्व सैनिकों को, जिन्होंने देश के लिए कई दिनों और रातों कुर्बान कर दी, और जब उसको मदद की जरूरत पड़ती है तो उसको घुमाया जाता है, ये सब खत्म कर दी करना चाहिए। और इस तरीके की आपको कोई समस्या आती है तो भी आप अपनी कंप्लेंट दर्ज करिए। अब इसके बाद जो हमारे को समस्या आ सकती है वो इम्पेनल जो प्राइवेट हॉस्पिटल है उसके अगेंस्ट भी आ सकती है। यदि आपने रेफरल लेके और आप उस प्राइवेट हॉस्पिटल में गए हो तो उस हॉस्पिटल की कोई नेग्लिजेंसी भी हो सकती है, उसके खिलाफ आप ग्रीवेंस डाल सकते हो, या वो हॉस्पिटल के पास भी ट्रीटमेंट होते हुए भी आपको मना करता है तो भी आप उस इम्पेनल हॉस्पिटल के अगेंस्ट कंप्लेंट फाइल कर सकते हो। अब इसके साथ साथ कुछ एक आपकी जनरल कंप्लेंट्स भी हो सकती है, जैसे कि आपने कोई कंट्रीब्यूशन है उसको रिफंड करवाना है, या आपके ECHS पॉलीक्लिनिक में डॉक्टर ही अवेलेबल नहीं है, या आपने एडिशनल आपके एरिया में ईसीएचएस की पॉलीक्लिनिक आपने ओपन करवाना है, या आपके डिस्ट्रिक्ट में ईसीएचएस की पॉलीक्लिनिक नहीं है, या यदि है तो वो 100 से 200 किलोमीटर दूर है, आपको एडिशनल जो ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक ओपन करवाना है। उसके बाद ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक का जो कामकाज है वो ठीक नहीं है, उसका इम्प्रूवमेंट करवाना है, या जो कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉयज वहाँ काम कर रहे हैं वो उनकी जो संख्या है वो कम है, शॉर्टेज है मैन पावर का, तो उनको आप बढ़वाने के लिए कंप्लेंट डाल सकते हो। फिर नेक्स्ट जो आपका रेफरल का प्रोसीजर है वो बहुत ही लंबा है, लेंथी है। यदि आपके नज़दीक कोई प्राइवेट हॉस्पिटल है तो उससे पहले आपको ECHS पॉलीक्लिनिक में जाना पड़ेगा, वहाँ से रेफरल लाना पड़ेगा। फिर आप नज़दीक का हॉस्पिटल जो एक किलोमीटर दूर है उसमें भी आपको ट्रीटमेंट के लिए लंबा जो प्रोसीजर बना रख-, बना रखा है। नेक्स्ट आ जाता है कि आपको यदि कोई ऐसा ट्रीटमेंट है जो विदेश में करवाना है, कुछ ऐसे ट्रीटमेंट्स हैं जो यहाँ से बाहर सस्ते भी है और यहाँ अवेलेबल नहीं लेकिन विदेश में अवेलेबल है, तो उसके रिलेटेड भी आप कंप्लेंट है जो दर्ज कर सकते हो, जिसका मैं सिस्टम आपको आगे बताऊंगा कि आपको कंप्लेंट कैसे दर्ज करना है। लेकिन इससे पहले हमारे को ये पता होना चाहिए कि किस तरीके की जो कंप्लेंट्स है उनका सामना एक ईसीएचएस बेनिफिशरीज को करना पड़ता है और उसका जो समाधान के लिए तरीका क्या रहेगा।
और अंत में कुछ एक समस्याएं जो ईसीएचएस का कार्ड है, जो मेंबरशिप है हम लेते हैं, उससे रिलेटेड भी आ सकती है। आपने कार्ड के लिए अप्लाई कर दिया लेकिन आपका कार्ड है जो कई दिन हो गए बना नहीं है। अभी सिक्सटी फोर के बी का जो कार्ड बन के आ रहा है वो कार्ड बन के तो आ जाता है, लेकिन एक्टिवेट होने में भी उसको पाँच से छः महीने लग जाते हैं। तो ये सब चीज़ें जो कमियां हैं उनके खिलाफ भी आप जो है ईसीएचएस में अपने ग्रीवेंस दर्ज कर सकते हो। ईसीएचएस में आपको रेजोल्यूशन मिलता है तो अब ठीक बात है, नहीं तो आप आगे जो सिस्टम बना हुआ है उसमें दर्ज कर सकते हो। तो साथियों यहाँ तक आप समझ गए होंगे कि आपको जनरली किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। अब मैं आपको एक एक करके स्टेप वाइज बताऊंगा कि आपको जो कंप्लेंट करना है उसका कंप्लेंट का मैकेनिज्म क्या रहने वाला है। आइए साथियों, अब मैं इस वीडियो में जब भी कंप्लेंट का नाम लूँगा तो कंप्लेंट सभी तरीके की जो मैंने अभी तक आपको बताई है वो सभी तरीके के में से कोई भी एक कंप्लेंट आपकी हो सकती है। तो कंप्लेंट जब भी नाम लूँगा तो आपकी जो भी समस्या है वो उसके अंदर शामिल है। देखिए साथियों, सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि how can I register a complaint, मतलब मैं रजिस्टर कैसे कर सकता हूँ यदि मेरी शिकायत है ईसीएचएस के खिलाफ तो कैसे कर सकता हूँ। सबसे पहला ऑप्शन है ऑनलाइन। ऑनलाइन में जो ऑप्शन सबसे पहला है वो है सीपी ग्राम्स के थ्रू। सीपी ग्राम्स केंद्र सरकार का एक online complaint redressal mechanism system है। इसमें आप अपनी शिकायत को ऑनलाइन दर्ज कर सकते हो। इसको दर्ज करने के बाद में आपको कंप्लेंट नंबर मिल जाएगा जिसकी आप ऑनलाइन ट्रैकिंग कर सकते हो, और इसके अंदर जो भी आपका रिप्लाई रहेगा ईसीएचएस की तरफ से या आपकी जो प्रॉब्लम है उसको दूर करने का जो भी सूटेबल रिजोल्यूशन रहेगा वो आपको प्रोवाइड किया जाता है। नेक्स्ट ऑप्शन आ जाता है इस सीपी ग्राम के बारे में मैं आपको अलग से बताऊंगा आगे। नेक्स्ट आ जाता है साथियों ईमेल। ईमेल के थ्रू आप जो कंप्लेंट एंड लिटिगेशन यानी सी एंड एल होता है ईसीएचएस का डिपार्टमेंट का, उनके डायरेक्टर और जॉइंट डायरेक्टर, इनको ईमेल के थ्रू भी आप अपनी कंप्लेंट को भेज सकते हो। जो सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन ईसीएचएस दिल्ली में है साथियों, उनके यहाँ पे डायरेक्टर का ईमेल जो यहाँ नोट कर सकते हो आप, D I R complaints dash M O D at the rate N I C dot in. और सी ओ ई सी एच एस के जॉइंट डायरेक्टर का जो ईमेल है वो है J D C L E C H S dash M O D at the rate N I C dot in. ये दो ईमेल आईडी है साथियों, इनके ऊपर आप रिटर्न अपनी टाइप करके रिटर्न करके और उसकी पीडीएफ बना के ईमेल के थ्रू सेंड कर सकते हो। इसके ऊपर आपको आगे की कार्रवाई जो भी होगी सूचित किया जाएगा, आप जो भी वहां पे ईमेल से उस कंप्लेंट को सेंड करोगे। तो ये तो ऑनलाइन सिस्टम रह गया साथियों, ये फर्स्ट स्टेज है। इसके बाद मैं आपको सेकंड स्टेज बताऊंगा, थर्ड स्टेज बताऊंगा। जो आपका इनिशियल कंप्लेंट रजिस्टर करने का जो स्टेज होता है वो डिपार्टमेंट ही होता है। पहले डिपार्टमेंटल कार्रवाई होती है, उसके बाद जो आउटसाइड कार्रवाई होती है, यदि आपको डिपार्टमेंटल कार्रवाई से संतुष्टि नहीं होती है तो। नेक्स्ट, यदि साथियों आप ऑनलाइन भेजने में असमर्थ है तो आप नॉर्मल पोस्ट से भी भेज सकते हो।
ये नॉर्मल पोस्ट से जो आप भेजोगे उसको आप director complaint and litigation central organisation ECHS adjutant general branch integrated headquarter of ministry of defence army Mod line Delhi cantt ten, इस एड्रेस के ऊपर आपने रिटर्न कंप्लेंट को थ्रू नॉर्मल पोस्ट रजिस्टर्ड और स्पीड इसके थ्रू भेज देना है। तीसरा जो इसका तरीका रहेगा वो रहेगा आपका टोल फ्री नंबर। नोट कर लो साथियों, one eight double zero double one four double one five. इसके थ्रू आप कॉल करके भी कंप्लेंट रजिस्टर करवा सकते हो, आपको वहां से कंप्लेंट नंबर मिलेगा। इसके साथ ही ईसीएचएस की वेबसाइट के ऊपर सीओ ईसीएचएस डिपार्टमेंट के सभी ऑफिशियल्स के कॉन्टैक्ट नंबर, मोबाइल और लैंडलाइन नंबर वहाँ प्रोवाइड किए हुए हैं। आप ईसीएचएस की वेबसाइट पर विजिट करके वहाँ से उनको डाउनलोड कर सकते हो और जिस कंसर्न ऑफिशियल से आपने बात करनी है उनको भी आप अपनी जो ग्रीवेंस है वो रजिस्टर करवा सकते हो। यहाँ पे आपके लिए एक महत्वपूर्ण हिदायत दी हुई है कि जिसको कंप्लेंट करनी है वो सबसे पहले जो ओआईसी पॉलीक्लिनिक है, यानी कंसर्न जो पेरेंट पॉलीक्लिनिक है, उनके ओआईसी से संपर्क करें। और यदि आपको डायरेक्ट ओआईसी से ही शिकायत है तो आप स्टेशन हेडक्वार्टर के ओआईसी से संपर्क करें। यहाँ पे भी आपको ग्रीवेंस का रिड्रेसल नहीं मिलता है तो आप उस ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक के रीजनल सेंटर से संपर्क करें। यहाँ पे आपकी कंप्लेंट सुनी जाएगी और यहाँ आप जब कंप्लेंट अपनी फाइल करते हो तो आप अपना ईसीएचएस का registration number, claim ID, mobile number, polyclinic का नाम और इसके साथ आप अपने पर्सनल डिटेल्स जरूर उस कंप्लेंट में लिखें। नेक्स्ट है साथियों की क्वेश्चन आपका रहेगा कि यदि किसी ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक में सर्विसेज अवेलेबल नहीं है तो आपको किससे संपर्क करना है, तो आपको ओआईसी पॉलीक्लिनिक या स्टेशन हेडक्वार्टर के स्टाफ अफसर ईसीएचएस से संपर्क करना है। अगला आपका क्वेश्चन रहेगा कि रीइंबर्समेंट के बारे में यदि आपने कोई क्लेम सबमिट किया है तो उसका रीइंबर्समेंट नहीं मिल रहा है तो आप रीजनल सेंटर कंसर्न वहाँ पे जो जॉइंट डायरेक्टर है, जॉइंट डायरेक्टर एचएस और डायरेक्टर रीजनल सेंटर, इनको ईमेल या टेली नंबर के थ्रू आप अपनी कंप्लेंट रजिस्टर करवा सकते हैं। इनकी डिटेल्स है जो सभी रीजनल सेंटर्स के कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडीज आपको इस वेबसाइट के ऊपर मिल जाएंगे, W W W dot E C H S dot G O V dot in. वहाँ पर जाके आप डाउनलोड करिए और उनको आप संपर्क कर सकते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि यदि आपको स्टेशन हेडक्वार्टर और रीजनल सेंटर से भी आपके कंप्लेंट का प्रॉपर रिप्लाई नहीं मिलता है तो आप directly central organisation ECHS joint director oblique director complaints, जिनकी ईमेल आईडी मैंने पहले आपको नोट करवाई थी और उनकी डिटेल जो ईसीएचएस की वेबसाइट पर भी अवेलेबल है, उनको आप डायरेक्टली मेल या कॉल कर सकते हो।
नेक्स्ट है साथियों कि यदि आप एक कंप्लेंट रजिस्टर करते हो तो आपको जो कंप्लेंट का रिप्लाई मिलने के लिए जो अप्रोक्सीमेट अनुमानित समय क्या रहेगा, जब भी आप कंप्लेंट दर्ज करते हो उस डेट से 30 दिन के अंदर पॉलीक्लिनिक, रीजनल सेंटर और स्टेशन हेडक्वार्टर से आपको कंप्लेंट का रिजोल्यूशन मिलने की उम्मीद रहेगी। और यदि आप दिल्ली में सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन ईसीएचएस के साथ में कंप्लेंट दर्ज करते हो तो आपको 60 दिन के लिए इंतजार करना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि साथियों ये सीपी ग्राम्स क्या है, तो इसके बारे में मैंने ऑलरेडी आपको पहले बता दिया। ये ऑनलाइन कंप्लेंट रजिस्ट्रेशन मैकेनिज्म है जिसमें आपको कंप्लेंट आईडी मिलती है और ऑनलाइन आप ट्रैकिंग भी कर सकते हो और आपको रिप्लाई भी ऑनलाइन और ईमेल के थ्रू मिलेगा। इसके बारे में मैं आपको अलग से बताऊंगा। नेक्स्ट आप आरटीआई भी डाल सकते हो साथियों। तो आरटीआई डालने का जो एड्रेस है यहाँ पे लिखा हुआ है ADG AE RTI cell IHQ of MOD army new Delhi और जो पिन कोड नंबर है double one triple zero one. Next इसका क्वेश्चन आपके दिमाग में आएगा साथियों कि जो आरटीआई डालूंगा तो मैं पोस्टल ऑर्डर किसके नाम पे भेजूंगा। तो जो आप पोस्टल ऑर्डर लिखोगे उसके ऊपर RTI cell IHQ of MOD army और PIO oblique CPIO at station headquarter, मतलब एज एप्लीकेबल, ये दोनों में से आपने एक पोस्टल ऑर्डर पे लिखना है। नेक्स्ट आता है कि मैं ईसीएचएस की मेंबरशिप को कैंसिल करना चाहता हूं और फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस लेना चाहता हूं। तो साथियों ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है। इसके खिलाफ एक प्रोविजन है कि यदि आपके डिस्ट्रिक्ट के अंदर कोई भी आर्मी से रिलेटेड मेडिकल फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है तो आप जो है ईसीएचएस मेंबरशिप को ख़त्म करके फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस ले सकते हो। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन रहेगा कि क्या मैं किसी सेंटर या स्टेट गवर्नमेंट के हॉस्पिटल से बिना ईसीएचएस में गए ट्रीटमेंट ले सकता हूं? तो इसका जवाब हाँ रहेगा। जितने भी सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट के हॉस्पिटल है उनको इम्पेनल हॉस्पिटल माना गया है, तो कोई भी ईसीएचएस बेनिफिशरी जो है इन हॉस्पिटल में से ट्रीटमेंट ले सकता है और अपना क्लेम जो ईसीएचएस के थ्रू सबमिट कर सकता है, उनको वापस रीइंबर्समेंट मिल जाएगा। और गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जो रेट भी रहेगी उसका आपको 100% रीइंबर्समेंट मिलेगा, क्योंकि साथियों प्राइवेट हॉस्पिटल्स जो है ज़्यादा रेट लगाते हैं और गवर्नमेंट हॉस्पिटल जो गवर्नमेंट की प्रेस्क्राइब्ड रेट्स होती है वही आपको बिलिंग करेंगे, तो आपको इसका क्लेम भी 100% मिल जाएगा। अब साथियों मैं आपको बताऊंगा कि जो सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन ECHS दिल्ली में वहाँ पे एक complaint and litigation reduction scheme launch की हुई है, क्योंकि साथियों जो कंप्लेंट्स है दिन पे दिन बढ़ती जा रही थी, तो ये सिस्टम लॉन्च करने की आवश्यकता पड़ी कि कुछ एक कंप्लेंट्स ऐसी हो जो डायरेक्टली यदि सीईओ ईसीएचएस दिल्ली को रिड्रेस की जाए तो उन कंप्लेंट को दूर किया जा सकता है, नहीं तो ये कंप्लेंट्स जो कंज्यूमर फॉर्म में जाएगी या सीपी ग्राम सब ऑनलाइन जाएंगी, और यहाँ तक कि फाइनली तो लीगली ये कोर्ट में भी कभी-कभी कंप्लेंट जो है, जो पिटीशन है एक्स सर्विसमैन द्वारा दायर कर दी जाती है। तो अब मैं आपको जो कंप्लेंट मैकेनिज्म सिस्टम है उनके पूरे कॉन्टैक्ट नंबर और उनके नाम बताऊंगा, जहां पे आप डायरेक्टली संपर्क कर सकते हो।
देखिए, सबसे पहले आपको प्रॉब्लम हो सकता है ईसीएचएस को जो स्मार्ट कार्ड है उससे रिलेटेड। तो जो अफसर का नाम रहेगा ऑफिसर का, वो है मेजर पी के पारेख, इनका अपॉइंटमेंट है जॉइंट डायरेक्टर। और नेक्स्ट है इसमें आपके कर्नल राकेश कक्कड़ जी, इनका भी जो अपॉइंटमेंट है वो जॉइंट डायरेक्टर है। और यहाँ पे इनके मोबाइल नंबर बताए हुए हैं eight nine seven nine eight double zero one double seven. Next officer का नाम है कर्नल जयप्रकाश चहल, ये डायरेक्टर है। इनके जो सिविल टेलीफोन नंबर है वो zero double one two five six eight four six four five और मोबाइल नंबर है seven double zero four six double zero six two three. आपने सबसे पहले कर्नल राकेश कक्कड़ जी जो जॉइंट डायरेक्टर है उनको कॉल करना है। यदि आपको सेटिस्फाई जवाब नहीं मिलता है या आपकी कंप्लेंट का रिजोल्यूशन नहीं मिलता है तो आप डायरेक्टर साहब को कॉल कर सकते हो, जिनके कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिए हुए हैं, आप नोट कर सकते हो। इसके बाद आपको जो प्रॉब्लम आपके कार्ड के अलावा कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लेफ्टिनेंट कर्नल विजय सिंह तंवर, ये जॉइंट डायरेक्टर है, इनके जो लैंडलाइन नंबर है zero double one two zero eight nine two three three two और इनके मोबाइल नंबर है nine six four eight seven eight six zero one three, इन पे संपर्क कर सकते हैं। साथ ही दूसरे जो अफसर हैं उनका नाम है कर्नल राजत पांडे, ये डायरेक्टर है, इनके कॉन्टैक्ट नंबर लैंडलाइन है two zero eight nine two three three two और मोबाइल नंबर है eight two one eight six seven zero seven nine three. साथियों, ये नंबर आप साथ साथ में नोट करके ज़रूर रखिएगा, क्योंकि जब आपको किसी भी प्रकार की समस्याओं को सामना करना पड़ेगा या अभी कोई पूर्व सैनिक कर रहे हैं तो इन पे आप संपर्क कर सकते हो। अब साथियों, जो मैनेजिंग डायरेक्टर ECHS के हैं, ये नीचे से टॉप लेवल में बढ़ रहे हैं, यानी पहले आपको संपर्क करना है तो जॉइंट डायरेक्टर साहब से करना है, फिर आप डायरेक्टर साहब से कर सकते हो। वो ज़्यादा ही समस्या आपकी है, प्रॉब्लम दूर नहीं हो रही है, तो आप मैनेजिंग डायरेक्टर साहब से कॉल या सीधा संपर्क कर सकते हो। इनके नाम है मेजर जनरल जे वी प्रसाद और इनके जो कॉन्टैक्ट नंबर में लैंडलाइन है zero double one two five six eight four eight four six और इनके मोबाइल नंबर है double nine seven double one two nine one six five. अब इनके अलावा भी आपकी कोई कंप्लेंट रह जाती है जो आप एड्रेस नहीं कर पाते तो आप director complaint dash M O D at the rate N I C dot in के ऊपर रिटर्न में सेंड कर सकते हो। इसके साथ ही ECHS का जो सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन है उनके एक व्हाट्सएप नंबर भी है जो आप नोट कर लें, nine eight six double eight five seven nine seven two. यदि आपको इमरजेंसी यानी तत्काल कोई कंप्लेंट या ऐसा चीज़ आपके संज्ञान में आता है जो कि आप एड्रेस करना चाहते हो तो आप व्हाट्सएप के थ्रू भी मैसेज करके या फिर आप अपना रिटर्न कंप्लेंट इसके ऊपर फोटो खींच के सेंड कर सकते हो।
साथियों, अभी तक जो मैंने आपको तरीका बताया था वो पूरा तरीका ईसीएचएस के इंटरनल डिपार्टमेंट से जुड़ा हुआ था। यदि आपको इंटरनली यानी सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन ईसीएचएस दिल्ली तक शिकायत करने के बाद आपकी समस्या का निवारण हो जाता है तो तो अच्छी बात है। अब मैं आपको सेकंड स्टेज बताऊंगा। यदि आपका समस्या का निवारण नहीं हो पाता है तो आपको P G portal dot G O V dot in, जिसका एड्रेस आप देख पा रहे हो, ये एक वेबसाइट है जो केंद्र सरकार के सेवारत और रिटायर्ड सभी पर्सनल के लिए एक central grievance redressal mechanism system है। आप यहाँ देख पा रहे होंगे, ये government of India ministry of personnel public grievance and pension department का एक पोर्टल है। इसके ऊपर आप कंप्लेंट ये दर्ज करेंगे तो आपको 100% जो है इसका रिजोल्यूशन है मिलेगा। अब मैं आपको छोटा सा तरीका बता देता हूँ कि आपको रजिस्टर कैसे करना है। आपको पूरी जानकारी चाहिए तो Sainik Samachar India चैनल के ऊपर एक वीडियो बना के लाइव डेमो के साथ मैंने अपलोड किया हुआ है, उसको आप जाके देख सकते हो और स्टेप बाय स्टेप पूरा कंप्लेंट कंप्लीट सिस्टम जान के आप अपनी ग्रीवेंस दर्ज कर सकते हो। सबसे पहले आपको यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे साइन इन लिखा हुआ है। जब ये वेबसाइट आप ओपन करोगे आप मोबाइल या लैपटॉप या कंप्यूटर में, तो जो साइन इन लिखा हुआ होगा उस साइन इन के ऊपर आपने क्लिक करना है। साइन इन के बाद में जब आपको इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा, यूजर लॉगिन, जहां पे आप मोबाइल नंबर, पासवर्ड और जो सिक्योरिटी कोड डालने के बाद आप लॉगिन कर पाएंगे। यदि आपने रजिस्ट्रेशन पहले किया हुआ है तो, यदि आपने रजिस्ट्रेशन पहले किया हुआ ही नहीं, आप फर्स्ट टाइम आप पीजी पोर्टल पर अपनी कंप्लेंट दर्ज करने जा रहे हैं, तो आपको click here to sign up इसके ऊपर क्लिक करना है। तो साथियों, यहाँ पे मैं यदि आपको कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताऊंगा तो वीडियो लंबा हो जाएगा। इसके ऊपर मैंने अलग से एक वीडियो बना के रखा हुआ है जो मैं अभी आपको बताता हूँ। ये देखिए साथियों, ये वीडियो है जो Sainik Samachar India web channel के ऊपर आपको मिल जाएगा, जिसके अंदर मैंने यहाँ पे D E S W dot G O V dot in के थ्रू और P G portal dot G O V dot in के through grievance redressal mechanism system के ऊपर स्टेप बाय स्टेप पूरा ऑनलाइन प्रोसीजर मैंने बताया हुआ है। आप इस वीडियो को देखिए, इसके बाद आपको कोई डाउट नहीं रहेगा, आप अपनी शिकायत है प्रॉपर तरीके से रजिस्टर कर पाएंगे। और इसके अलावा फिर भी आपको पीजी पोर्टल का जो वीडियो का लिंक नहीं मिलता है या किसी प्रकार की समस्या आती है तो मुझे कमेंट करना, मैं आपको सूटेबल रिप्लाई और वीडियो का लिंक सेंड करूंगा। ये दूसरा तरीका मैंने आपको बता दिया साथियों। अब यदि आपका सिटी ग्राम्स के ऊपर ऑनलाइन जो ग्रीवेंस रजिस्टर करने के बाद में भी आपको जो जवाब है गोलमोल मिलता है, या आप सोचते हो कि मेरी जो शिकायत है उसका निवारण सही तरीके से नहीं हुआ है, तो तीसरा और सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके पास में है कंज्यूमर कोर्ट। कंज्यूमर कोर्ट के बारे में मैं अब आपको बताता हूँ।
इसके लिए सबसे पहले आपको किसी भी वेब ब्राउजर में C O N F O N E T confonet dot N I C dot in इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। ये एक computerisation and computer networking of consumer forums in country India के अंदर ये एक ऑनलाइन कोर्ट है जिसके अंदर आप खुद ही कंप्लेनेंट रहेंगे, यानी शिकायतकर्ता भी आप है और वकील भी आप है। आप इसके अंदर ऑनलाइन अपनी ग्रीवेंस रजिस्टर कर सकते हो और प्रॉपर इसके अंदर जो है सुनवाई होती है। आप एज ए वकील अपने आप को वहाँ पे जाके पेश कर सकते हो। जो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस मांगे जाएंगे वो आप प्रोड्यूस कर सकते हो। आपके बिहाफ में वहाँ पे सरकार है जो वकील आपकी तरफ से पेश करेगी, आप उनको कागज़ हैंड ओवर करिए, वो आपकी तरफ से जो केस लड़ेंगे और फाइनली इसके अंदर जो है डिसीजन आ जाएगा। आपको high court, supreme court, AFT में जाने की आवश्यकता नहीं है। और साथ ही इसके अंदर आपका जो खर्चा भी होने वाला है वो इसमें कोई भी खर्चा आपका नहीं होने वाला है, सब कुछ सिस्टम है ऑनलाइन है। और ईसीएचएस के मामलों को आप कंज्यूमर फॉर्म के अंदर रजिस्टर करवा सकते हो। इसके लिए आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है ऑनलाइन फाइलिंग ई दाखिल, इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ तो ये वहाँ हमारे को दूसरे विंडो में लेके जाएगा, जहाँ पे देखिए आप लिखा हुआ है an initiative of department of consumer affairs government of India e Dakhil complaint filing made easy. यहाँ पे एक तो हैंडबुक दी हुई है, यदि आपको कंप्लीट प्रोसीजर जानना है तो पहले आप यहाँ पे हैंडबुक ऑन ई दाखिल डाउनलोड कर लीजिए, ताकि स्टेप बाय स्टेप आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाएंगे। और ये जानकारी लेने के बाद आप एंटर वेबसाइट के ऊपर क्लिक करना है। देखिए मैं एंटर वेबसाइट के ऊपर क्लिक कर दिया तो इस तरीके का एक पोर्टल खुलेगा, इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ कंप्लेनेंट ऑब्लिक एडवोकेट सेक्शन लिखा हुआ है, तो आपने इसी के ऊपर क्लिक करना है। अब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। देखिए क्लिक करने के बाद में तीन ऑप्शन आए, एक तो लॉगिन, दूसरा है रजिस्ट्रेशन और तीसरा है वेरीफाई अकाउंट विथ ओटीपी। सबसे पहले आपने फर्स्ट टाइम आप इसके ऊपर विजिट कर रहे हैं तो रजिस्ट्रेशन करना है, और सेकंड टाइम यदि आप करोगे तो लॉगिन करना है। इन बिटवीन आपको अकाउंट वेरीफाई करने के लिए बताया जाएगा, तो यहाँ पे आपने क्लिक करके अपना अकाउंट को वेरीफाई करना है। यहाँ पे जो आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग रहेगी वो रहेगी आपकी ईमेल आईडी। हर कोरस्पॉन्डेंस आपकी ईमेल आईडी के थ्रू ही की जाएगा, आपका अकाउंट भी ईमेल आईडी के थ्रू ही खुलेगा। और इसके बारे में यदि आपको कंप्लीट जानकारी लेनी है कि कैसे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है तो यहाँ पे आपको कंप्लीट वीडियो दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे वीडियो ट्यूटोरियल लिखा हुआ है और यहाँ पे डाउनलोड मैनुअल, आप वीडियो देखना चाहते हैं तो यहाँ से देख सकते हैं। और यदि आपने पीडीएफ डाउनलोड करनी है, स्टेप बाय स्टेप रजिस्ट्रेशन या step by step new consumer complaint कैसे फाइल करनी है, या फर्स्ट अपील आपने कैसे फाइल करनी है, रिवीजन पिटीशन फाइलिंग कैसे करनी है, उसके बाद step by step payment process, जो मिनिमम फीस रहेगी वो आपने कैसे पेमेंट करनी है। नेक्स्ट आपका आएगा return response by opposite party, तो उसके लिए क्या डॉक्यूमेंट रहेंगे, कैसे करना है। नेक्स्ट आपकी रहेगी रिजॉइंडर बाय कंप्लेंट डॉक्यूमेंट, और फाइनल आपका एप्लीकेशन फाइलिंग बाय complaint and document. इनको आप वीडियो के माध्यम से और डाउनलोड करके आप जानकारी ले सकते हैं। और ज़्यादा ही आपको मदद चाहिए होगी तो फिर आप एडवोकेट की मदद ले सकते हैं, वो भी आपकी जो कंप्लेंट है रजिस्टर करवा पाएंगे। तो साथियों, यह है पूरा ईसीएचएस का ग्रीवेंस रिड्रेसल मैकेनिज्म सिस्टम। समस्याएं सभी को आती है, लेकिन उसका निराकरण आपको ही ढूंढना है, यानी जिसको समस्या आएगी उसी को अपना निराकरण ढूंढना, दूसरा कोई मदद करने के लिए नहीं आएगा। हम एक्स सर्विसमैन क्या करते हैं, प्रॉब्लम आ गई, दवाई नहीं मिली, क्लेम कम मिला, ईसीएचएस वाले ने डांट दिया, फटकार दिया, गलत भाषा को यूज कर लिया, वापस आ गए, घर बैठ गए, और जो बीमारी है उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं मिलने की वजह से और हमारी इतनी हैसियत ना होने की वजह से कि हम डायरेक्ट जाके प्राइवेट हॉस्पिटल या कोई गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट करवा लें, उसकी वजह से हमारी जो बीमारी है दिन ब दिन बढ़ती जाती है। क्योंकि ईसीएचएस एक संस्था है और इस संस्था को चलाने वाले भी हमारे ही पूर्व सैनिक हैं, जो अब मैं कुछ आगे शब्द कहना नहीं चाहता, अपनी रोटी पकाने के लिए वहाँ पे दो साल के लिए काम करते हैं और उनका भी ये मानना है, कहना है कि इस संस्था वो है, ये एक दीवार है, इस दीवार को वो खिसका नहीं सकते। उनको भी रूल में बाइंड किया हुआ है कि आप इतना ही कर सकते हो तो वो उतना ही कदम चलते हैं। तो साथियों, इस संस्था को सुधारने का समय आ चुका है और सिर्फ पॉलिसी और रूल बनाने से कोई आदमी की तबीयत या बीमारी ठीक नहीं हो जाएगी, उसको इलाज दिया जाना चाहिए और इलाज क्वालिटी ट्रीटमेंट दिया जाना चाहिए, ताकि साथियों एक्स सर्विसमैन जो उसका अधिकार है कि मुझे कैशलेस ट्रीटमेंट लाइफ टाइम मिलता रहेगा, वो मिले। और साथियों, कुछ एक हमारे जो ऐसे भी दूसरे चैनल हैं जो कल हमने वीडियो बनाया था कि क्या ईसीएचएस को बंद कर देना चाहिए, आपसे सुझाव मांगे थे। तो जैसे मैंने पहले बताया कि 95% ईसीएचएस के खिलाफ है, 5% जो ईसीएचएस में काम कर रहे हैं या उनकी कोई पॉलीक्लिनिक ऐसी है जहां पर जो डिपेंडेंसी कम है, 1000 2000 है, वहाँ पे दवाई भी मिल जाती है, छोटा मोटा ट्रीटमेंट भी मिल जाता है और आसपास हॉस्पिटल होता है, रेफरल भी जल्दी कर दिया जाता है। मैं पूरे इंडिया के जो पेन इंडिया के ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक के बारे में कोई सवालिया निशान नहीं उठा रहा हूँ। बहुत सारे ऐसे पॉलीक्लिनिक है जिनका एग्जाम्पल मैं अभी ऑनलाइन यहाँ पे देना नहीं चाहता। वहाँ पे जाओगे तो आपको वेल ट्रीट करेंगे, यानी बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट आपको प्रोवाइड करेंगे, आपको हर तरीके से सपोर्ट करेंगे। वहाँ का स्टाफ का जो काम है काबिल तारीफ है, लेकिन पूरे पॉलीक्लिनिक ऐसे नहीं है। तो नहीं है तो सुधारने का जो मंत्र और तंत्र मैंने आपको बता दिया, जाए कंप्लेंट करें और तब तक उस कंप्लेंट को ना छोड़े जब तक आपको सॉल्यूशन ना मिले। और साथियों, किसी भी प्रकार की आपको मदद की जरूरत है तो आप Sainik Samachar India के ऊपर कमेंट करें, आपको मैं मदद करूंगा।
इस वीडियो में अब मैं यहीं पे विराम देता हूँ। जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दें और वीडियो को अपने साथियों के साथ में शेयर करें, क्योंकि यहाँ पे मैंने कंप्लीट प्रोसीजर बता दिया कि आपको ईसीएचएस पॉलीक्लिनिक से लेकर कंज्यूमर कोर्ट तक आपको कंप्लेंट कैसे फाइल करनी है और आपको कितना कितना समय में और क्या क्या कार्रवाई आगे करनी है। तो साथियों, इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। फाइनली एक रिक्वेस्ट, यदि चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है और फर्स्ट टाइम आप चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करने के ऊपर करने के बाद ऑल पे क्लिक जरूर कर लें, ताकि आने वाली हर छोटी से लेकर बड़ी खबर का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। सैनिक समाचार चैनल के साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। कृपया वीडियो को लाइक व शेयर जरूर करें तथा चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर चर्चा करेंगे एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।